तीस वोट का आउटपुट 20 वोट का आउटपुट 24 वोट का आउटपुट अब बोलोगे यह क्या चल रहा है यह 30 वोट का 3000 का यह 20 वोट का 25 में यह 24 वोट का 2000 में फरक क्या है सबसे important RGB यहां भी RGB मिलेगी यह हो गया on RGB RGB यहां पर EQ mode दो यह music कंट्रोल करने के लिए दूसरा टीडू लेस मोड है और इसमें खास बात है कि इसमें आपको का स्पोर्ट पी देखने को मिलता है तो तीस वोट के आउटपुट के साथ अच्छी खासी तो इसमें कोई ऐसी compatibility नहीं है कनेक्टिंग ओप्शन सारे दिये गए हैं लेकिन बजट में 24 वोट दिया गया है यह इसकी खासियत है बैटरी में कब इसका ही बहुत अच्छा है और IPX सेटिंग कोई देता नहीं है इसकी मीवी वगएरा कोई सी खास नहीं है एक बिल्कुल छोटा सा साउंड सेंपल पता चल जाएगा आपको साउंड क्वालिटी का कितना डिफ्रेंस है तीनों के अंदर और ले लेता है शुरुवात करते हैं बुम बोक्स देन रियलमी और यह पैटरन रहेगा एक एक छोटा सा बूल लेंगे शुरुवात करते हैं बुम बोक्स है अंडर पसेंट वोल्यूम है क्वर्ण क्वालिटी तीनों के ही बहुत जबर्दस्त है लेकिन कौन किसमें ज्यादा माहर है बता देता हूं वेल्यूफो मनी ओके देन कॉम्पेक्ट बेस्ट बैटरी बेकप एंड देन पार्टी लाउडनेस बेस अब इन तीनों में से आपको क्या चाहिए वेल्यूफो मनी चाहिए कॉम्पेक्ट चाहिए या फिर पार्टी टाइप चाहिए यह आपकी चोईस है और इजी हो जाएगा आपके लिए चूज करना क्योंकि ऐसे तो कंफ्यूज ही रहोगे क्योंकि हर बंदे के अलग-अलग हर स्पीगर की अलग-अलग स्पैसिफिके तीनों का प्राइस सेग्मेंट अलग है सबसे पहले प्राइस से बात कर लेते हैं प्राइस अगर 3,000 रुपे है आपका तो आप इसके लिए जा सकते हो प्राइस अगर 25 रुपे है इसके लिए जाओगी प्राइस अगर 2,000 रुपे है तो इसके लिए जाओगी इसमें तो क पर clarity lag होती है, तो वो थोड़ी से quality यहाँ पर नहीं मिलेगी, यहाँ पर 3 EQ mode मिलते हैं, bass boosted, bright और compact, इसकी जो sound की quality है ना, वो बहुत जबरदस्त है, मतलब इसकी sound की quality है ना, बहुत ही खतरना combination, अच्छा combination आप कह सकते हो, यह लेने का फाइदा तब है, जो आपको sound quality चीए हो compact चीए हो, ज्यादा better backup चीए हो, game mode चीए हो, अब आप इसके लिए जा सकते हो, क्योंकि यह overall एक छोटा package, एक छोटा package बड़ा दमाका है, अब यहाँ पर sound quality बहुत amazing है, बट 30 vote के output के हिसाब से, और 3000 रुपे के हिसाब से, इसका sound output है, वो थोड़ा सा low है, उतना ज़्याद नहीं है, बट इसमें RGB आड़ कर दी गई है, और दूसरा का option आड़ कर दिया गया है, जिसके वजह से, कहीं ना कहीं यह भी value for money हो जाता है, अब बात करेंगे, रेटिंग के साथ, आपको clear हो जाएगा, देखो, boombox आपको लेना है, तो आप उसके लिए लिए लो, जिसमें आपको party type होता है, especially, क्योंकि RGB effect को एरा रहता है, तो party type होता है यह चीज, और इसमें sound quality clear आती है, इसमें 30 vote का आउट पूर दिया गया है, बट उतना ज्यादा base नहीं दिया गया है, जिसके वजह से, इसके creative बनी रहती है, अगर आपको एक compact size में चाहिए, और बहुत लगी है, अब यह जो speaker है, इसका मैंने आपको बता दिया, budget में तो है, value for money बहुत अच्छी है, लेकिन इसका sound quality है, वो इन दोनों के मुखाबले कम है, तो अगर इसकी sound quality को मैं rating दूँगा, अगर इनको मैं rating दूँगा 4.5, इसको 4, और इसको दूँगा मैं 3.5, क्योंकि इ इसकी सबसे ज्यादा better है, loudness और bass इसका ज्यादा है, और budget के अंदर loudness, bass यह ज्यादा better performance देती है, तो overall आपको पहले यह decide करना पड़ेगा कि आपका specifications क्या है, आपको चाहिए किस चीज के लिए, party type के लिए चाहिए, definitely इसके लिए जाओ, budget चाहिए, definitely इसके लिए जाओ, ल price almost same-same से एक तरफ 500-500 रुबे का difference है, और अलग-अलग rate पे अलग-अलग speakers है, तीनों ही बहुत अच्छी brand है, और तीनों की performance बहुत अच्छी है, तो वंदा confused हो जाता है कि लूंक हो साथ, तो इस वज़े से मैंने इस comparison बनाने के सोची थी, comparison कैसा लगा, वीडियो के comment section में मता देना यार, और अच्छी लगी हो तो like, comment and share, और मेरे हिसाब से,